आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का जो आज आपका पेपर हुआ है इंग्लिश का, उसकी मैं आपको आंसर की बताने जा रहा हूँ। आप सीरीज़ देख सकते हैं JSK/2, सेट आपका फोर रहेगा और ये आप क्वेश्चन पेपर कोड देख सकते हैं zero zero two slash two slash four. ये आपका पेपर था। उम्मीद है आपका पेपर बहुत बढ़िया गया होगा। चलिए इसकी आंसर की की तरफ बढ़ते हैं। इस वीडियो में हम सेक्शन वाइज आपको मैं आंसर बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं सेक्शन बी के आंसर बताऊंगा, फिर आने वाली वीडियो में सेक्शन ए, फिर सेक्शन सी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सेक्शन बी आपका रहेगा ग्रामर एंड राइटिंग। नाइनटीन में आपका करेक्ट आंसर होगा option number A should. Question मैं आपको बता देता हूँ, I do not see why you, यहाँ पर आपका आएगा should. Why you should borrow his cycle, you have one of your own. बढ़ते हैं इसकी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये सब आपके टेंस के क्वेश्चन है। ट्वेंटी में आपका करेक्ट आंसर होगा option number B has been living. Question मैं आपको बता देता हूँ, माय फैमिली, यहाँ पर आपका आएगा has been living. My family has been living in Chennai for five years now. यहाँ पर आपका टाइमिंग की बात की गई है, इसलिए यहाँ पर बीन का यूज़ होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी वन में आपका करेक्ट आंसर होगा option number A if. Question मैं आपको बताता, बता देता हूँ, if the letter arrive in your absence would you like me to forward it to you. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, if he came late he will be punished. इसमें आपका विल आएगा। बहुत सारे बच्चों ने गलती क्या की है, इसमें वोड लगा दिया है। ये आपकी पास्ट फॉर्म होती है। ये आपका इसमें पूछा गया है फ्यूचर के बारे में, क्योंकि जब तुम लेट पहुंचोगे तब तुम्हें पनिश कर दिया जाएगा। जाएगा इसमें फ्यूचर है, इसलिए यहाँ पर पास्ट फॉर्म यूज़ नहीं होगी, यहाँ पर यूज़ होगी फ्यूचर, यानी कि विल. ट्वेंटी थ्री में आपका करेक्ट आंसर होगा option number A will be ringing. By the time we reach the school the bell will be ringing. जब हम स्कूल पहुँचे तो बेल बज रही थी। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, Three months ago I dash a student of this school. यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा option number B had been. यहाँ पर आपका आएगा हैड बीन, क्योंकि इसमें पास्ट की बात की गई है, पास्ट में आपका हैड आता है, इसलिए यहाँ पर हैड आपका आंसर हो जाएगा। और आप इसको एक और तरीके से पहचान सकते थे, यहाँ पर आपकी टाइमिंग की बात की गई है थ्री मंथ्स अगो। जब भी टाइमिंग की बात करी, करी जाती है तो फिर बीन ज़रूर आता है, और यहाँ पर आप बीन से करेक्ट कर देते। और सी ऑप्शन इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसमें आपका हेड नहीं है, ठीक है, हमें पास्ट चाहिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब आपका आता है राइटिंग सेक्शन। 25 में आपका करेक्ट आंसर होगा option number D, editor of a local newspaper. 26 में आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। 27 में आपका करेक्ट आंसर होगा option number B, a matter of social concern. फिर आपका अगला क्वेश्चन आता है 28। 28 में आपका करेक्ट आंसर होगा option number B, F D A C E B. उम्मीद है आपने अरेंज कर लिया होगा। फिर आएगा 29 क्वेश्चन, इसमें आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसमें मैं कंफर्म नहीं हूँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपने क्या लगाया है। मेरे को तो ए लग रहा है। बढ़ते हैं थर्टी क्वेश्चन की तरफ, और जब ऑफिशियल आंसर शीट आएगी तब मैं उसकी भी आपको वीडियो बना के प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसमें से अपने आंसर मैच कर सकते हैं। इनमें से कुछ कुछ गलत भी हो सकते हैं। थर्टी में आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसका आंसर बहुत सारे बच्चों को पता ही होगा, योर्स फेथफुली। यहाँ पर कभी भी ऐसा कॉमा नहीं आता है और उसके बाद एस नहीं लगता है, ठीक है। यहाँ तक आपका सेक्शन बी था जो मैं आपको बता चुका हूँ। उम्मीद है आपको ये सारे आंसर पता लग गए होंगे। आने वाली वीडियो में मैं आपको सेक्शन ए और सेक्शन सी कवर अप करा दूंगा, और जब ऑफिशियल आंसर शीट आ जाएगी तब भी मैं अपलोड कर दूंगा। उम्मीद है आपको ये पूरी आंसर की समझ में आई होगी। समझ में आई होगी तो फिर वीडियो को लाइक कर देना, एंड चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता है आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।